एक गडरिया रोज जंगल में बकरियां चराने के लिए जाता था। वह जंगल में बकरियों को चरने के लिए छोड़कर खुद पेड़ की छाया के नीचे बैठा रहता। जब शाम होती तो वह अपनी बकरियों को लेकर घर चला जाता। प्रतिदिन वह वैसा ही करता। एक दिन वह बकरियों को चरने के लिए छोड़कर पेड़ के नीचे बैठा था कि उसे एक शरारत सूझी। उसने जोर जोर से चिल्लाना आरंभ कर दिया, bhediya aaya, भेड़िया आया। उसकी आवाज सुनकर गांव वाले उसे बचाने के लिए दौड़े आए, परंतु गडरिये को पेड़ के नीचे हंसते हुए देखकर वे लोग वापस लौट गए। एक दिन फिर उसे शरारत सूझी। उसने फिर चिल्लाना शुरू किया, बचाओ बचाओ, bhediya aaya, भेड़िया आया। उसकी आवाज सुनकर गांव के लोग फिर दौड़े आए। वहां किसी भी भेड़िए को न देखकर वे वापस लौट गए। एक दिन सच में ही भेड़िया आ गया। वह जोर जोर से चिल्लाने लगा, bhediya aaya, भेड़िया आया। गांव वालों ने उसकी आवाज सुनी। उन्होंने सोचा कि वह झूठ बोल रहा है। कोई भी गांव वाला उसे बचाने के लिए नहीं आया। भेड़िया उसकी सभी बकरियों को खा गया। वह जोर जोर से रोने लगा। रोते रोते उसने कहा, काश मैंने झूठ ना बोला होता, मेरी बकरियां आज जिंदा होती। झूठे व्यक्ति के सच पर भी कोई विश्वास नहीं करता।